हेलो दोस्तों, welcome to our channel corporate Kahani. तो आज हम बात करने वाले हैं ऐसी चीज़ की जो मेरे साथ खुद घटित हुई और एक्सपीरियंस किया है मैंने। तो maine TCS kyu chhora, तो आइए बात करते हैं डिटेल में कि maine TCS kyu chhora। सबसे पहले जाते हैं बैकड्रॉप में, यानी जब मैं कॉलेज में था तो मेरा सपना था कि मैं TCS जैसी कंपनी के साथ काम करूं, क्योंकि मुझे टाटा ग्रुप और रतन टाटा इन सब चीज़ों पर बहुत ज़्यादा देखकर मुझे बहुत अच्छा लगता था। मैं फील करता था कि काश मैं इन जैसा बन पाऊँ या इनकी कंपनी में ही एटलीस्ट काम कर पाऊँ। तो हमारे सीनियर्स काफ़ी सेलेक्ट होते थे TCS में, उनकी फ़ोटोज़ आती थी कॉलेज की होर्डिंग पे, तो मैं उसे ध्यान से देखा करता था, तो सोचता था इसने क्या आंसर किया होगा, कैसा पढ़ा होगा। तो होते होते ये होता है कि मैं TCS के एग्ज़ाम में बैठ नहीं पाता हूँ प्लेसमेंट सीज़न में, और मैं अपना डिग्री कंप्लीट करके दूसरे ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करता हूँ, वो उसका नाम है कॉग्निजेंट। तो वहाँ मैंने 3 साल काम किया, लेकिन मन में तो TCS join करने का था ही कि TCS में काम करना है यार, TCS India की one of the best company है और ये वो। तो फिर 2 साल जब मैंने यहाँ काम किया, यहाँ भी मुझे बहुत अच्छा माहौल मिला, काफ़ी अच्छे कॉलीग्स मिले, तो मैंने काफ़ी एक्सपीरियंस भी गेन किया। उसके बाद मैंने कहा टाइम टू चेंज। फिर मैंने किसी तरह से TCS HR से कनेक्ट किया और अपनी ओपनिंग्स के बारे में मुझे पता चला कि हमारी ही फील्ड में वहाँ ओपनिंग है, तो हमने रिज्यूमेज भेजे और फिर मैं शॉर्टलिस्ट हुआ। फिर हमारे डिफरेंट राउंड्स हुए, 2 टेक्निकल राउंड और एक HR round, managerial, everything. So किसी तरह से ये प्रोसेस 15 दिन तक में पूरा हुआ और मुझे ऑफ़र लेटर मिला। उस टाइम पर मुझे दूसरी कंपनी से भी ऑफ़र था और उनका पैकेज ज़्यादा भी था, लेकिन मुझे TCS पे इतना फेथ था कि मुझे लगा कि नहीं, मुझे TCS ही ज्वाइन करनी है किसी भी हाल में। तो मैंने सारे ऑफ़र को रिजेक्ट किया और सीधा TCS में। जब मैं TCS पहुंचा तो वहाँ मुझे एक बहुत बड़ी बैंकिंग क्लाइंट के साथ काम करने का मौका मिला। काफ़ी अच्छे हमारे TL मिले और काफ़ी अच्छे दोस्त वहाँ पे बन गए, काफ़ी अच्छे कॉलीग्स मिले, उनके साथ हमने काम किया। लगभग समझिए 1 साल होने को था कि लॉकडाउन आ गया। लॉकडाउन आ गया तो फिर मैं घर चला गया। घर का खाना, माँ के हाथ का खाना स्पेशली, और बिना किराया दिए घर पे रहना, वो लाइफ ही अलग थी। और TCS का वर्क लाइफ बैलेंस बहुत अच्छा था, तो ज़्यादा दिक्कत नहीं होती थी, बस ज़िंदगी बीत रही थी। फिर अप्रेज़ल का टाइम आया। अप्रेज़ल का जब टाइम आया तो मुझे क्या मिला, ये मिला जो आपको दिख रहा है, यानी पीनट। तो फिर मेरा दिमाग थर्रा गया, मैंने सोचा यार ये क्या है। फिर मैंने कहा चलो यार ये मेरा फर्स्ट टाइम है, होता है शायद फर्स्ट ज्वाइनर के साथ, फर्स्ट टाइमर्स के साथ। तो मैंने अपने कॉलीग से बात की जो कि काफ़ी दिनों से काम कर रहे थे, तो उन्होंने भी बताया कि भाई यहाँ पे ऐसे ही अप्रेजल होता है। तो मैंने कहा अच्छा जी ठीक है। फिर मैंने सोचा कि अब थोड़ा दिन और कंटिन्यू करते हैं, क्योंकि ये हमारी फेवरेट कंपनी थी, हमें हमेशा यहाँ आने की चाहत थी। मैंने जब वहाँ पर और काम कर लिया तो फिर मुझे लगा कि इस पीनट से तो मेरा कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि महंगाई इतनी बढ़ गई है, चीज़ों के दाम इतने बढ़ रहे हैं, तो मैं अगर इतना कम कमाऊँगा तो मुझे जॉब सिक्योरिटी और वर्क लाइफ बैलेंस तो मिलेगा, लेकिन पैसा नहीं मिलेगा। तो फिर मैंने मेहनत की, कोशिश की और मुझे बहुत सारे ऑफर्स मिले दूसरी कंपनीज़ में। आफ्टर लॉट मेनी रिजेक्शंस हमें कुछ अच्छे अच्छे ऑफर्स भी मिले। तो मैंने अब ये नई कंपनी ज्वाइन कर ली। तो बेसिकली ये मेरा TCS का सफ़र रहा। ओवरऑल सारी चीज़ें वहाँ अच्छी हैं, वर्क लाइफ बैलेंस बहुत अच्छा है, वहाँ पे जॉब सिक्योरिटी भी है, लेकिन वहाँ पे जो अप्रेज़ल है वो बहुत कम है। और बाकी चीज़ों की मैं बात एज ए सॉफ्टवेयर इंजीनियर करूँ तो मैं ये आपको बताना चाहूँगा, आप अगर जॉब सिक्योरिटी सोच रहे हैं तो कोई भी कंपनी अगर उसके पास रिक्वायरमेंट नहीं है, प्रोजेक्ट नहीं है, तो वो आपको एक दिन में निकाल देगी। तो जॉब सिक्योरिटी जैसा कोई टर्म है ही नहीं, ये एक धुंध है। और दूसरी बात, एज ए सॉफ्टवेयर इंजीनियर मैं ये बोलना चाहूँगा कि आपको हमेशा अपने स्किल पर फोकस करना है, ठीक है। अगर आपकी स्किल अच्छी है तो you will survive, otherwise you have to get back. और करियर ग्रोथ जो है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर आप करियर ग्रोथ पे ध्यान नहीं देंगे तो आप एक टाइम बाद रिडंडेंट हो जाएंगे। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अपस्किलिंग और नॉलेज लेना पड़ेगा। तो इस तरह से आप अपनी जर्नी को आगे बढ़ा सकते हैं। तो ऐसा हुआ कि जो अप्रेजल वाला पार्ट था वो मेरी स्पेशलिटी नहीं थी, that's why I was out. तो ये हमारी जर्नी थी TCS के साथ, और इसलिए मैं वहाँ से बाहर आया। फिर आपका भी कोई ऐसा एक्सपीरियंस रहा हो तो हमें कमेंट में आप शेयर करके ज़रूर बताएं। और आपको कोई भी किसी भी कंपनीज या किसी भी चीज़ की जानकारी चाहिए, किसी भी अप्रेजल प्रोसेस, किसी भी ऑफर लेटर से रिलेटेड या कोई भी जानकारी, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, हम आपको ज़रूर उस पर हेल्प करेंगे। कहीं रेफरल्स की ज़रूरत हो वहाँ भी हम आपकी हेल्प कर सकते हैं अपने नेटवर्क के थ्रू। तो इस तरह से आप हमारे चैनल में हमारे साथ जुड़े रहिए, हमें फॉलो करते रहिए, लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए, और हम ऐसे ही वीडियोस आपके लिए हमेशा लाते रहेंगे। धन्यवाद।